पाकिस्तान पर जितना भी कर्ज आज मौजूद है, ये IMF की वजह से है। IMF ने एक कर्ज चढ़वाया है, वरना पाकिस्तान एक कर्ज मुक्त और विकसित देश हो गया होता। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात पाकिस्तान कह रहा है और भारत में मौजूद कुछ बुद्धिजीवी लोग भी कह रहे हैं। दरअसल आप सभी लोग जानते हैं कि पाकिस्तान इस समय कर्ज के पहाड़ तले दबा हुआ है और ये पहाड़ कितना बड़ा है। दरअसल पाकिस्तान की जो टोटल अर्थव्यवस्था है ये 270 बिलियन डॉलर है और पाकिस्तान का कर्ज 300 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा है, यानी इनकी जो जीडीपी है ना उससे भी 30 बिलियन डॉलर ज़्यादा का कर्ज इन पर मौजूद है। इतना ही नहीं, कल ही पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने यह भी कह दिया कि हमारे पास अगले साल यानी 2022 से देश चलाने का पैसा भी नहीं बचा है। इसी बीच एक थ्योरी ये उड़ाई जा रही है कि ये पाकिस्तान पर जो कर्ज है ना इतना ज़्यादा, ये IMF की वजह से हुआ है, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, वरना पाकिस्तान बेचारा मासूम देश है, इन पर इतना कर्ज होता ही नहीं, ये तो विकसित देश बन चुके होते। और अजीब बात यह है कि भारत में बैठे हुए कुछ बुद्धिजीवी लोग इस थ्योरी को हवा दे रहे हैं और बिल्कुल IMF को ब्लेम कर रहे हैं कि IMF ने लोन दिया पाकिस्तान को और इसी वजह से ये कर्ज हुआ है। तो इसकी सच्चाई क्या है, मैं आपको बहुत ही सरल भाषा में समझाने जा रहा हूं और आप पाकिस्तान का जो ये प्रोपोगंडा है ना, इसे भी समझ जाएंगे। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पाकिस्तान हमेशा से कर्ज में दबा हुआ देश था, ये बात तो आप सभी जानते हैं, लेकिन 2008 के बाद यहाँ पर कर्ज में बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिक तरीके से बढ़ोतरी हुई है। इसका कारण है सी पैक का शुरू होना। जब से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर शुरू हुआ है तब से चीन ने भारी भरकम कर्ज देना शुरू किया पाकिस्तान को। लेकिन दिक्कत यह है कि पाकिस्तान के अंदर भ्रष्टाचार हद से ज़्यादा है। मान लीजिए किसी प्रोजेक्ट के लिए चीन से दस रुपये का लोन लेते हैं ना, तो तीन रुपये तो इनकी नौकरशाह खा जाएंगे, तीन रुपये इनकी सेना खा जाएगी, बचे चार रुपये। तो ऐसे में एक प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए जहां एक लोन लगना था ना, फिर वहां पर दो लोन लगते हैं। इसके ऊपर से चीन का जो लोन सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा भयानक है। ये लोग मार्केट वैल्यू से चार से लेकर पाँच गुना ज़्यादा ब्याज वसूलते हैं अपने लोन पर, और अगर आप ब्याज समय पर ना दो तो फिर उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज लगता है। और यही हालात होते चले गए पाकिस्तान के। पहले चीन से लोन लिया, फिर उसके ब्याज पर भी यहाँ पर ब्याज लगने लगा, फिर उस ब्याज को चुकाने के लिए उन्होंने सऊदी अरब से लोन लिया। इसी तरीके से यहाँ पर लोन पर लोन पाकिस्तान पर चढ़ते चले गए। अब इन लोन में जब पाकिस्तान बुरी तरीके से फंसने लगा तो ये गए आखिरी ऑप्शन IMF के पास में, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। आप सभी लोग जानते हैं कि जो भी देश आर्थिक संकट में फंसा होता है तो वो IMF के पास जाता है, वहाँ से बेल आउट यानी कि बहुत ही बड़ा पैसों का पैकेज लेता है। ऐसे में पाकिस्तान भी IMF के पास गया और कहा कि जी आप हमें लोन दे दीजिए देश चलाने के लिए। अब IMF ने कहा कि ठीक है हम दे देंगे, लेकिन आप हमें बदले में गारंटी के तौर पर क्या रखेंगे? अगर आप नहीं जानते तो IMF भी बैंक की तरह ही काम करता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत को भी ज़रूरत पड़ी थी जब हम इकोनॉमिक क्राइसिस में थे, हम भी IMF से लोन लिया था, लेकिन बदले में हमने सोना वहाँ पर रखा था गिरवी। लेकिन अब दिक्कत यह है कि पाकिस्तान में तो खाने के भी लाले हैं, ये गिरवी क्या रख देंगे? इस पर IMF ने कहा कि ठीक है, हम आपको पैसा दे तो देंगे, लेकिन आपका जो बजट है जब वो बनेगा या तैयार होगा तो उसमें हमारी भी भागीदारी होगी, हमारे हिसाब से तैयार करना, क्योंकि हम उसमें ऐसे प्रावधान करवाएंगे जिससे कि हम जो आपको पैसा दे रहे हैं वो जल्द ही रिकवर हो जाए। अब हुआ भी ऐसा ही। उसके बाद जब पाकिस्तान के अंदर बजट बनने शुरू हुए तो उसमें IMF ने अपना दखल देना शुरू किया और जो इंडस्ट्री थी उन पर यहाँ पर टैक्स ज़्यादा लगाने का यहाँ पर आदेश दिया पाकिस्तान को। क्यों? इससे पाकिस्तान का रेवेन्यू बढ़ता और इससे वो जो IMF का कर्जा है वो चुका देते। लेकिन अब हुआ ये कि पाकिस्तान के अंदर कुछ बची कुछ इंडस्ट्री बची है, जैसे तंबाकू की, चावल की और दूसरे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की, उन पर जब हैवी टैक्स लगना शुरू हुआ, इससे पाकिस्तान के अर्थशास्त्री तिलमिला गए कि IMF तो हमारे देश को बर्बाद कर रहा है, ये तो हमारी इंडस्ट्री पर टैक्स लगवा रहे हैं, जिससे कि हमारी जो प्रोडक्ट है उनकी कीमतें बढ़ना शुरू होंगी और एशिया की मार्केट में और वर्ल्ड मार्केट में हमारी जो बची कुची इंडस्ट्री है वो भी कंपटीशन नहीं कर पाएंगी बढ़ती कीमतों की वजह से, और हमारी अर्थव्यवस्था और ज़्यादा बर्बाद हो जाएगी। अब पाकिस्तान के इस तर्क को भारत में भी समर्थन मिल रहा है कि IMF ज़्यादा टैक्स लगवाकर पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था को और ज़्यादा डुबा रहा है। अब इस पर IMF का कहना यह है, चलिए हम आपकी बात मान लेते हैं, हम ना तो पाकिस्तान का बजट कंट्रोल करेंगे ना ही टैक्स लगाने को कहेंगे, तो फिर ऐसा करना जो छः बिलियन डॉलर का आप लोन मांग रहे हैं ना, इसके लिए कम से कम छः बिलियन डॉलर का ही सोना हमारे पास गिरवी रख देना, जैसे कि भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में किया था। मेरे हिसाब से बात सही भी है। आप देख लीजिए, आपके आसपास छोटा मोटा कोई बैंक होगा, आपको एक छोटा सा लोन देने के बदले भी आपसे भारी भरकम गारंटी मांगता है। ऐसे में यहाँ तो बात हो रही है छः अरब डॉलर की, यानी करीबन पचास हजार करोड़ की, और पाकिस्तान की गारंटी कुछ नहीं है, अर्थव्यवस्था बर्बाद है, रेवेन्यू का कोई सोर्स नहीं है, और IMF को कहते हैं कि बिना गारंटी के छः अरब डॉलर दे दो, तो ये तो संभव नहीं है। ऐसे तो IMF खुद डूब जाएगा। लेकिन अब अंत में आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको यहाँ पर किसकी गलती लगती है। बिल्कुल जेन्युइन तरीके से अपना ओपिनियन रखेगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.